Hello everyone, welcome to my channel. So चलते हैं अपने कल के टारगेट्स की तरफ, थर्ड ऑफ जून 2021 की तरफ। एंड ये हमारे कल के टारगेट्स हैं जिसमें हमारा Nifty fifty, bank Nifty, ICICI Pru life and LT और बजाज इलेक्ट्रिकल। सो फर्स्ट हम लोग अपने बैंक निफ्टी के का चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, सो हमारा ये बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन हो गया एंड इसमें जो लास्ट हमें क्लोजिंग मिली है वो है हमारी thirty five thousand three hundred seventy three and इसमें कल के लिए जो हमारा टारगेट होगा वो होगा हमारा बैंक निफ्टी में thirty five thousand five hundred के अबव हमें बाय करना है। एंड फर्स्ट टारगेट हमारा thirty five thousand seven hundred, second target thirty five thousand nine hundred and stop loss हमें इसमें लेके चलना है thirty five thousand four hundred. And अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है देन हमें सेल तभी करना है थर्टी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड के below and first target thirty five thousand, second target thirty four thousand eight hundred and हमारा इसमें स्टॉप लॉस thirty five thousand three hundred का होगा। सो, ये कल के लिए बैंक निफ्टी के हमारे टारगेट्स हैं। चलते हैं हम अपने निफ्टी फिफ्टी की तरफ। ओके, सो हम निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, सो हमारे ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ओपन हो गया। आज जो हमें इसमें क्लोजिंग मिली है निफ्टी फिफ्टी में fifty, fifteen thousand five hundred seventy six है। यहाँ हमारी आज क्लोजिंग हुई है। कल का जो हमारा टारगेट होगा वो है हमारा बाय साइड में फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी पे हमें अबव बाय करना है एंड फर्स्ट हमारा टारगेट होगा fifteen thousand seven hundred, second target fifteen thousand seven fifty, जिसमें हमें स्टॉप लॉस लेके चलना है फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड एटी का। एंड अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है तो सेल हमें करना है फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ट्वेंटी के below and first target fifteen thousand four hundred fifty and second target हमारा fifteen thousand four hundred. Stop loss इसमें हमारा है फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड सिक्सटी का लेके चलना है। सो, ये हमारा निफ्टी फिफ्टी का कल के लिए टारगेट है। एंड चलते हैं हम अपने, हमने जो स्टॉक सेलेक्ट किए हैं कल के लिए उसकी तरफ। सो, ये हमारा फर्स्ट स्टॉक है आईसीआईसीआई प्रू लाइफ का, इसका चार्ट ओपन कर लेते हैं। ओके, सो हमारा ये आईसीआईसीआई प्रू लाइफ का चार्ट ओपन हो गया और इसमें हमारा जो कल का टारगेट होगा बाय साइड में वो होगा हमारा 570 के अबव हमें बाय करना है और फर्स्ट टारगेट हमारा होगा 575 एंड सेकंड टारगेट 580 का होगा। स्टॉप लॉस इसमें 565 का हमें बाय साइड में रखना है। एंड अगर हमें सेल साइड में मौका मिलता है तो सेल हमें 560 के बिलो करना है एंड फर्स्ट टारगेट फाइव फाइव मतलब ट्रिपल फाइव होगा एंड सेकंड टारगेट हमारा 550 का होगा। स्टॉप लॉस इसमें हमारे 565 का सेल साइड में होगा। सो ये आईसीआईसीआई प्रू का हमारा कल का प्रू लाइफ का हमारा कल का टारगेट है। चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। सो नेक्स्ट स्टॉक हमारा एल एंड टी का है। सो चलते हैं एल एंड टी का हम लोग चार्ट ओपन कर लेते हैं।
ओके सो हमारा ये एल एन टी का चार्ट ओपन हो गया है। इसमें आज हमारा क्लोजिंग जो हमें मिली है वो हमें मिली है one thousand four hundred seventy one की। एंड कल के लिए जो हमारे टारगेट्स हैं इसमें वो है हमारा बाय साइड में, और बाय हमें करना है one thousand four hundred seventy six के अबव, और फर्स्ट टारगेट होगा हमारा one one thousand four hundred eighty and second target इसमें हमारा होगा one thousand four hundred eighty five. Stop loss इसमें हमें लेके चलना है वन थाउजेंड फोर हंड्रेड सेवेंटी का। एंड चलते हैं हम, ये है हमारा एल एन टी का कल का टारगेट बाय साइड में है। सो, कल के लिए जो नेक्स्ट हमारा लास्ट स्टॉक है उसकी तरफ चलते हैं। सो, लास्ट हमारा स्टॉक है बजाज इलेक्ट्रिकल का। सो, इसका चार्ट ओपन कर लेते हैं। सो, हमारे ये बजाज बजाज इलेक्ट्रिकल का चार्ट ओपन हो गया एंड इसमें हमें आज की क्लोजिंग मिली है 1066 पे। एंड कल जो हमें कल हमें बाय साइड में टारगेट है हमारा इसमें 1072 पे हमें बाय करना है। एंड हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा 1075 एंड सेकंड टारगेट 1080 का होगा। एंड इसमें हमें स्टॉप लॉस लेके चलना है 1065 का। सो, ये कल के लिए मेरे मैंने जो आपके लिए स्टॉक सेलेक्ट किए थे कल के जो टारगेट्स थे ये है आपके लिए सारे targets Nifty fifty, bank Nifty and ICICI Pru और एल एन टी और बजाज इलेक्ट्रिकल का। So thank you so much. बाकी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चलिए कल मिलते हैं। Thank you so much, bye bye.